Welcome back to my YouTube channel GYAN Tech Series. Friend, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप tata sky का सेट टॉप बॉक्स यूज करते हैं, tata sky का डीटीएच यूज करते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप अपने tata sky पर बहुत ऐसे चैनल देख रहे हैं जिसमें आप अपने चैनल का इस्तेमाल नहीं करते हैं और उन चैनल का पैसा आप फालतू में वेस्ट कर रहे हैं, पैसा फालतू में पे कर रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि बिना कोई देखने वाले चैनल को कैसे आप अपने मोबाइल से उन चैनलों को रिमूव करेंगे जिन चैनलों को आप देखते नहीं हैं और फालतू में पैसा वेस्ट करता है। इस वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आपके समझ में आने वाला। तो फिर चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो इस लाल कलर की Subscribe को दबा के चैनल को Subscribe कर लें और बगल में नोटिफिकेशन घंटी होगी इसको ऑल करके प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। अब बात करते हैं कि tata sky के चैनल रिमूव कैसे करेंगे। इसके लिए आपको जाना होगा अपने tata sky, पहले सबसे पहले प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको अपने tata sky एप्लीकेशन को सर्च करना होगा। सबसे पहले देख सकते हैं ये रहा tata sky का मोबाइल एप्लीकेशन। इसको आपको सबसे पहले इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद सिंपली आपको करना होगा ओपन। जैसे आप ओपन करेंगे देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस हो रहा है। ये रहा ऑफिशियल एप्लीकेशन। आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको करना होगा लॉगिन। लॉगिन करने के लिए आपको राइट साइड के कॉर्नर पर लॉगिन का ऑप्शन है, लॉगिन के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको ओके करना होगा, इस लोकेशन को ऑन करनी होगी आप अपने लोकेशन को। जैसे ही लोकेशन को ऑन करते हैं देख सकते हैं कि आपके सामने यहाँ पर लॉगिन करने का ऑप्शन आ चुका है। लॉगिन कैसे करना है इसके लिए आपको अपनी tata sky आईडी नंबर पता होनी चाहिए। अगर आपको tata sky आईडी नंबर नहीं पता है तो इसके लिए आप मेरे चैनल पर जाकर tata sky की प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, वहाँ पर आपको कई सारे वीडियो देखने को मिल जाएंगे जिस पर मैंने बताया है कि tata sky आईडी को कैसे फाइंड करते हैं। अब मैं फटाफट से यहाँ से tata sky आईडी डाल दूंगा। डालने के बाद आपको नीचे कंटिन्यू में क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि जो भी आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आपको सिक्स डिजिट का ओटीपी आएगा। देख सकते हैं यहाँ पर आ चुका है। इस ओटीपी को यहाँ पर मैं फिल करूँगा और फिल करने के बाद कंटिन्यू में क्लिक कर दूंगा। जैसे आप कंटिन्यू में क्लिक करेंगे तो tata sky mobile application पर आपका अकाउंट लॉगिन हो चुका है। अब आपको करना क्या है, राइट साइड के कॉर्नर पर क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा माई tata sky का, तो माई tata sky में आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप माई tata sky में क्लिक करेंगे तो माई tata sky में क्लिक करने के बाद यहाँ से आपका जो भी अकाउंट है वो ओपन होके आ जाएगा। दोबारा से यहाँ से मैं क्लिक कर देता हूँ। अगर एक बार में आपका ओपन नहीं हो रहा है तो इस एप्लीकेशन से आप बाहर आ सकते हैं। बाहर आने के बाद दोबारा से इस एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर मैं माई tata sky के ऊपर क्लिक करूँगा। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा है recharge, manage pack, box upgrade, Multi TV order, movie, track, request, बहुत सारी चीज़ें हैं। आपको करना क्या होगा, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है मैनेज पैक का, तो आपको मैनेज पैक्स के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप मैनेज पैक्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, थोड़ा सा जाएंगे नीचे और नीचे आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आपको explore all pack and channel पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे थोड़ा सा आप वेट कर लेंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके चैनल पर, आपके अकाउंट पर कितने रुपए पड़े हैं और कौन सा पैक है, सारी डिटेल यहाँ पर ओपन होकर आ जाएगी। अब आपको करना क्या है, थोड़ा सा जाना है नीचे, यहाँ पर लिखा है मॉडिफाई पैक, आपको सिंपली से मॉडिफाई पैक के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप मॉडिफाई पैक के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप सी मोर में क्लिक करेंगे तो जितने भी चैनल आपके ऑलरेडी आ रहे हैं, जितने भी चैनल आपके हैं, सारे यहाँ पर आ चुके हैं। अब कोई भी आपको चैनल रिमूव करने के लिए क्या करना होगा, जो भी चैनल के ऊपर टिक मार्क लगा उन टिक मार्क को आपको हटा देना है। जैसे आप हटा देंगे कि वही चैनल आपका रिमूव हो जाएगा। इसके लिए आपको रिमूव यहाँ पर हटाने के बाद आपको करना क्या है, नीचे लिखा है सेलेक्ट एंड प्रोसीड। आप ध्यान दें, नीचे लिखा है सेलेक्ट एंड प्रोसीड में क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक नया पेज ओपन होके आ जाएगा। अब यहाँ पर लिखा है ग्रांड टोटल, यहाँ पर आपके चैनल है, जो आज चैनल आपने रिमूव किया है वो चैनल देख सकते हैं। यहाँ पर लिखा है ड्रॉप पैक, यहाँ पर ये चैनल मैंने हटा दिया है। ऐसे आप हटाएंगे, इसके बाद आपको नीचे आपको देखेंगे कंफर्म का ऑप्शन है, कंफर्म में क्लिक कर देंगे। जैसे आप कंफर्म में क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको 10 सेकंड का वेट करना है। जैसे ही 10 सेकंड यहाँ से कंप्लीट होते हैं तो आपका यहाँ से चैनल रिमूव हो जाएगा और आपका मॉडिफाई पैक रिलीज हो जाएगा। तो ऐसे ही आपको रिमूव करना है अपने tata sky Channel को। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक करना, चैनल पर नया है तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन घंटी को प्रेस कर ले, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, take care.